Hello friends, welcome back to my channel. हाजिर हूँ क्रिपल हस्बैंड और क्यूट वाइफ की रोमांटिक लव स्टोरी लेकर। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कहानी की शुरुआत में सू के फादर उसकी मर्जी के खिलाफ उसकी शादी प्रिंस से करवा रहे थे। सू बोलती है, मैं प्रेग्नेंट हूँ, आप मेरी शादी कैसे करा सकते हैं? डैड बोलते, तुम्हारा होने वाला पति क्रिपल है, उसे इससे फर्क नहीं पड़ता। स्टेप मॉम तो बहुत ज्यादा खुश नजर आ रही थी। सू को पालकी में बिठाकर प्रिंस की पैलेस तक ले जाया जा रहा था। रास्ते में सू को लेबर पेन शुरू हो जाते हैं। पालकी प्रिंस के पैलेस तक पहुंचती है, पर दुल्हन तो उसमें से गायब थी। प्रिंस तो खुश हो जाता है, अच्छा हुआ भाग गई, क्योंकि वो भी उससे शादी नहीं करना चाहता था। छह साल बीत जाते हैं। सू के दो ट्विन बच्चे थे, खेर और शिंग। सू दोनों बच्चों को वेट करने के लिए बोलकर कूदते उछलते हुए ड्रैगन ग्रास लेने पैलेस के अंदर आती है, पर सीधा प्रिंस के बाथ टब में आकर गिर जाती है। प्रिंस सू की आंखों को देखकर पहचान जाता है, ये तो वही लड़की है जिसने उसके साथ सात साल पहले रात बिताई थी। सू बोलती है, मैं गलती से आ गई और सॉरी बोलकर वहाँ से भाग जाती है। बच्चे पूछते, मॉम क्या आप ड्रैगन ग्रास लाई? सू बोलती है, मुझे वहाँ जीता जाता ड्रैगन आदमी मिल गया था, इसलिए नहीं ला पाई। नेक्स्ट सीन में सू अपने मोम डैड के घर आ जाती है और उनसे फोनिक्स डांस मांगती है। डैड बोलते, तुम उसे लेने के लायक नहीं हो। सू बोलती है, वो मेरी मोम मेरे लिए छोड़कर गई थी। स्टेप मोम बोलती है, हमसे जवान लड़ाओगी, और गुस्से में चाय का कप फेंकती है, जिसे सू कैच कर कर उल्टा स्टेप मोम को ही हिट कर देती है। डैड को गुस्सा आ जाता है, दोनों की फाइट शुरू हो जाती है। इधर प्रिंस सू की पेंटिंग बना रहा था। फ्लैशबैक में दिखाया जाता है, सात साल पहले प्रिंस के बड़े भाई ने उसे मेडिसिन के नाम पर पॉइजन खिला दिया था। प्रिंस बोलता है, तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? बड़ा भाई बोलता है, तुम यही डिजर्व करते हो और क्राउन प्रिंस तो मैं ही बनूंगा। इधर सू की स्टेप मॉम उसे बड़े प्यार से चाय देती है, जिसे पीने के बाद सू को होश नहीं था। एक्चुअली में उन्होंने कोई मेडिसिन मिला रखी थी ताकि सू अपनी वर्जिनिटी खो दे। प्रिंस एक केव में आता है जहाँ सू भी थी। दोनों खुद पर कंट्रोल नहीं कर पाते और इंटीमेट हो जाते हैं। प्रेजेंट में प्रिंस का सिपाही आकर बताता है, छह साल पहले जो वाइफ आपकी भाग गई थी वो अपने पेरेंट्स के घर वापस आ गई है। प्रिंस को तो गुस्सा आ जाता है। इधर डैड और सू की फाइट चल रही थी। डैड सू को हवा में उड़ा देते हैं। प्रिंस सही टाइम पर आकर उसे कैच कर लेता है। साथ ही प्रिंस को याद आता है, सू तो वही लड़की है जिसके साथ सात साल पहले उसने रात बिताई थी। सू बेहोश हो जाती है। डैड प्रिंस को बोलते हैं, तुम क्रिपल हो, तुम्हारे यहाँ आने की हिम्मत कैसे हो गई? प्रिंस उसे अपनी शक्तियों से अच्छा मजा चखा देता है। प्रिंस सू को अपने पैलेस में ले आता है।
प्रिंस सोचता है, अगर मुझे पता होता तुम ही वही लड़की हो तो छह साल पहले मैं तुमसे बड़े अच्छे तरीके से शादी कर लेता। सू को भी पता चल जाता है छह साल पहले जिससे उसकी शादी होने वाली थी वो यही आदमी था। प्रिंस का सिपाही आकर उसे बताता है आपकी वाइफ के दोनों बच्चे मिल गए हैं। प्रिंस तुरंत उन्हें देखने जाता है। सू उनका पीछा करती है क्योंकि उसे लग रहा था कहीं ये आदमी उसके बच्चों को मार ही ना दे, लेकिन वहाँ पहुँच कर देखती है प्रिंस तो उसके बच्चों के साथ खेल कूद रहा है। एक्चुअली में प्रिंस को पता चल गया था ये दोनों बच्चे भी उसी के हैं, लेकिन सू को अभी तक नहीं पता था उसने जिसके साथ वन नाइट स्टैंड किया था वो प्रिंस ही था। इसलिए पूछती है तुम मेरे बच्चों के साथ क्या करना चाहते हो? प्रिंस सू को अपनी बाहों में खींचता है, मैं उन्हें बहुत प्यार देना चाहता हूँ, इवन जो भी डिमांड करेंगे वो पूरी करूँगा। सू बोलती है पर ये तुम्हारे बच्चे नहीं। प्रिंस स्माइल करने लगता है, तुम्हारे तो है ना, इतना काफी है। सू प्रिंस से ड्रैगन ग्रास मांगती है, तुमने कहा था ना जो डिमांड करेंगे वो मिलेगा। प्रिंस बोलता है वो मैं नहीं दे सकता। तो सू को गुस्सा आ जाता है और सीधा उसके रूम में जाकर ड्रैगन ग्रास ढूंढने लग जाती है। प्रिंस उसे देख लेता है और आकर पूछता है तुम क्या कर रही हो? सू बोलती है मैं बस यहाँ पर कुछ कीमती चीजें ढूंढने आई थी, पर यहाँ तो कुछ भी नहीं है। प्रिंस उसका हाथ अपने दिल पर रखता है, ये रही कीमती चीज। सू का फेस तो लाल हो जाता है और शर्माते हुए वहाँ से भाग जाती है। प्रिंस शावर ले रहा था, सो मौके का फायदा उठाकर पीछे से उसके कपड़े चेक करती है जिसमें उसे एक बॉक्स मिलता है। सू को लगता है ड्रैगन ग्रास इसी में होगी, इसलिए लेकर जाने वाली थी, लेकिन तभी गिरने वाली थी। प्रिंस आकर उसे बचा लेता है। दोनों एक दूसरे की आंखों में खो जाते हैं। सू उस बॉक्स को उठाकर चेक करती है, वो तो खाली था। मैडम का पोपट हो जाता है। सू को गुस्सा आ जाता है, तुमने मुझे फूल बनाया। प्रिंस पूछता है तुम्हें ड्रैगन ग्रास क्यों चाहिए? सू बताती है अपने किसी दिल के करीबी को बचाने के लिए। प्रिंस पूछता है कौन है जो तुम्हारे दिल के करीब है? सू बोलती है ये तुम्हें जानने की जरूरत नहीं। प्रिंस बोलता है फिर तो उसे मरना होगा क्योंकि मैं ड्रैगन ग्रास नहीं देने वाला। सू बोलती है अगर तुमने उसका बाल भी बांका किया ना तो तुम भी नहीं बचोगे। प्रिंस पूछता है क्या तुम मुझसे इतना प्यार करती हो? सू हाँ बोलकर चली जाती है। प्रिंस का तो दिल ही टूट जाता है। नेक्स्ट सीन में ग्रैंडमा सू की क्लास लगा रही थी, तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई छह साल पहले शादी से भागने की? प्रिंस का सिपाही आकर उसे ये बात बता देता है। ग्रैंडमा सू पर भड़क रही है, इसलिए भागा हुआ उसे बचाने आता है, पर देखता है सू ने तो अपनी डॉक्टर गिरी दिखाकर ग्रैंडमा को भी बहला फुसला रखा है। ग्रैंडमा बोलती है सू तो बहुत ही अच्छी डॉक्टर है, इसने मेरी बीमारी का इलाज बता दिया, तुम दोनों साथ में बहुत ही अच्छे लगते हो। तभी प्रिंस का बड़ा भाई आ जाता है। एल्डर प्रिंस सू का हाथ छुड़वा कर अपने हाथों में ले लेता है और फ्लर्ट करने लग जाता है। सू भी उसका हाथ कसकर पकड़ लेती है और ग्रैंडमा को बोलती है आपका पोता कमजोर हो गया है, इसे सुंदर लड़कियों से दूर रहने की जरूरत है। ये सुनकर ग्रैंडमा तुरंत ऑर्डर दे देती है, एल्डर प्रिंस के आसपास एक भी सुंदर कन्या नहीं दिखनी चाहिए। एल्डर प्रिंस ग्रैंडपा को रोकता है, प्लीज ऐसा मत करो। लेकिन प्रिंस तो अपनी वाइफ से बहुत ज्यादा इम्प्रेस हो जाता है, ये तो बड़ी चालाक है। प्रिंस सू को शादी करने के लिए बोलता है पर सू मना कर देती है। तभी प्रिंस का सिपाही आकर उसे बताता है बच्चों को ग्रैंडमा ले गई है। दोनों घबरा जाते हैं। ग्रैंडमा सू से पूछती है ये बच्चे किसके हैं? सू को याद नहीं आ रहा था तो सू बोलती है पता नहीं। ये सुनकर ग्रैंडमा दोनों बच्चों को मरवाने का ऑर्डर दे देती है। तभी प्रिंस आकर बोलता है ये दोनों बच्चे मेरे हैं। सू को लगता है प्रिंस ने बच्चों को बचाने के लिए झूठ बोला है। नेक्स्ट सीन में सू ने अपने माता पिता को ही बांध रखा होता है। सू उनसे फोनिक्स डांस मांगती है। डैड बताते हैं वो तो हमने छह साल पहले ही प्रिंस को दे दी थी। मोम हंसने लग जाती है, क्या तुम्हारे चाहने वाले ने तुम्हें नहीं बताया? सू को लगता है प्रिंस उसे स्टार्टिंग से ही धोखा दे रहा था। सू गुस्से में घर पहुंचती है और बच्चों को रूम से भेजकर बोलती है तुम झूठे हो, फोनिक्स डांस तुम्हारे पास है। प्रिंस बोलता है हाँ मेरे पास है, तो क्या हुआ? सू उस पर अटैक कर देती है पर प्रिंस उसे अपनी बाहों में खींच लेता है। सू पूछती है तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? प्रिंस बोलता है तुम कभी मुझे लेकर सिंसियर क्यों नहीं रहती? सू वहाँ से भाग रही थी। प्रिंस उसे गिरा देता है और उसे बांधकर चेयर पर बिठा रखा होता है। सू रस्सी खोलने की कोशिश कर रही थी। प्रिंस बोलता है फालतू में मेहनत मत करो, ये नहीं खुलने वाली। सू अपने हेयर पिन से प्रिंस को हट कर देती है। प्रिंस बोलता है तुम्हें इसकी पनिशमेंट मिलेगी। सू बोलती है जो करना है कर लो, पर मुझे फोनिक्स डांस और ड्रैगन ग्रास दे दो। प्रिंस बोलता है वो तो मैंने डिस्ट्रॉय कर दी है। सू बोलती है तुम ऐसा कैसे कर सकते हो, और उसे मारने लग जाती है। तभी सिपाही आकर बताता है आपकी बेटी की तबीयत खराब हो गई है, वो वोमिट किए जा रही है। प्रिंस उसे ठीक करने की कोशिश करता है लेकिन शिंग ठीक नहीं हो रही थी। सू बताती है इसकी बॉडी में पॉइजन है, वो भी जन्म से। इसी को ठीक करने के लिए मुझे ड्रैगन ग्रास और फोनिक्स डांस चाहिए था, पर तुमने सब बर्बाद कर कर रख दिया है। प्रिंस पूछता है क्या यही है वो पर्सन जिसकी तुम बात कर रही थी, जो तुम्हारे दिल के करीब है? सू हाँ बोल देती है। प्रिंस को याद आता है उसके भाई ने उसे पॉइजन दिया था, उसके बाद ही वो सू के साथ इंटीमेट हुआ था, यानी प्रिंस की बॉडी का पॉइजन शिंग में ट्रांसफर हो गया था। प्रिंस अपनी बेटी को पॉइजन का एंटीडोट दे रहा था, तभी उसका सिपाही आकर उसे रोकता है। सो उसे धक्का मार देता है, एंटीडोट शिंग को खिला देता है, जिसके बाद शिंग की बॉडी से पॉइजन खत्म हो जाता है। एक्चुअली में वो एंटीडोट प्रिंस ने अपने लिए बनाया था क्योंकि उसकी बॉडी में भी अभी तक पॉइजन था। प्रिंस जल्दी से मरने वाला था, इसीलिए वो अपनी वाइफ और बच्चों को घर से निकाल देता है। तुम लोगों का काम हो गया है, इसलिए अब यहाँ से खिसको।
सो तो गुस्से में बहुत ज्यादा ड्रिंक करने लग जाती है। उसकी हिम्मत कैसे हो गई हमें घर से निकालने की, मैं उसे वापस अपनी लाइफ में ला कर रहूंगी। जिसके बाद सू प्रिंस के दिए हुए सारे गिफ्ट थोक के भाव बेच देती है। प्रिंस का सिपाही उन सबको खरीद कर प्रिंस को लाकर दे देता है, आपकी वाइफ इन्हें नुक्कड़ पर बेच रही है। प्रिंस बोलता है मैं बस चाहता हूँ वो हमेशा खुश रहे। तभी सू वहाँ आ जाती है, तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है, पहले मेरे पीछे हाथ धोकर पड़े थे और फिर बाद में खुद ही मुझे खुद से दूर कर दिया। तभी प्रिंस के मुंह से ब्लड निकलने लग जाता है। सू प्रिंस को चेक करती है और उसे पता चल जाता है उसकी बॉडी में भी वही पॉइजन है। सू उसे ठीक करने की कोशिश करती है पर प्रिंस पर कोई भी असर नहीं हो रहा था। प्रिंस बोलता है बेकार में अपना टाइम वेस्ट मत करो, अब मेरा मरना तय है, बस मैं खुश हूँ मरने से पहले मैं तुमसे मिल लिया। और उसे ये भी बता देता है सात साल पहले उस रात वो उसके साथ था और ये दोनों बच्चे भी उसी के हैं। सू बोलती है मैं तुम्हें नहीं मरने दूंगी। प्रिंस बोलता है बाकी की जिंदगी मैं तुम्हारे साथ अगले जन्म में बिताऊंगा। सू बोलती है लेकिन मुझे तो अभी इसी जन्म में तुम्हारे साथ बाकी की जिंदगी जीनी है। सू को प्रिंस के सिपाही से पता चलता है प्रिंस को पॉइजन देने वाला उसका बड़ा भाई है। बड़ा भाई बड़े मजे से हल्का हो रहा था, तभी सू हवा की तरह वहाँ आ जाती है और उसे पॉइजन भी खिला देती है जो उसने प्रिंस को खिलाया था। एल्डर प्रिंस बोलता है तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हो? सू बोलती है तुमने भी तो मेरे पति को यही दिया था ना, तुम्हारी कब्र भी उसके बगल में ही बनवाऊंगी। ये बोलकर चली जाती है। एल्डर प्रिंस भागा हुआ अपने रूम में आता है और पॉइजन का एंटीडोट निकाल लेता है। तभी सू उसे छीन लेती है। यानी ये सारा ड्रामा था उससे एंटीडोट लेने का। एल्डर प्रिंस बोलता है प्लीज मुझे वापस कर दो। सो बोलती है तुम इसी तरह मरना डिजर्व करते हो और वहाँ से चली जाती है। प्रिंस एकदम ठीक हो गया था, इवन वो चलने भी लगा था। प्रिंस सू से पूछता है तुम मुझसे शादी कब करोगी, अब तो बच्चे भी हो गए हैं। सू शादी के लिए हाँ बोल देती है और यहीं पर इस लव स्टोरी का दी एंड हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारंगे, बाय बाय।